नमस्कार दोस्तों, Bharat Ek Soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे बयानों में तलखियां देखने को मिल रही हैं। ताजा बयान दिया गया है इटावा के सांसद रामशंकर कठेरिया की तरफ से। रामशंकर कठेरिया ने dimple yadav के लिए एक विवादित बयान दिया है। क्या है वो बयान, वो भी हम आपको सुनाएंगे। samajwadi party ने रामशंकर कठेरिया के इस बयान को मुद्दा बना लिया है और चुनाव आयोग में शिकायत भी कर दी है। तस्वीर देखिए, ये है रामशंकर कठेरिया जो कि इस वक्त मौजूदा सांसद हैं इटावा लोकसभा सीट से, और dimple yadav के लिए एक बयान जारी किया है उन्होंने। मीडिया ने दरअसल सवाल किया रामशंकर कठेरिया से विकास के कार्यों को लेकर कि dimple yadav ने विकास के कार्यों को लेकर सवाल उठाए हैं कि इलाके में, क्षेत्र में कोई भी विकास नहीं हुआ है। ऐसे में रामशंकर कठेरिया ने मीडिया के सामने बड़ा बयान दिया है। क्या है वो बयान, वो हम आपको सुनवाने जा रहे हैं। जरा सुनिएगा रामशंकर कठेरिया का वो बयान।
तुम मर गई थी क्या? तुम्हारे जोकर मर गए थे, तुम्हारे पति कहाँ, कहाँ चले गए थे? तुमने मुख्यमंत्री बनी रहे थे इटावा में क्यों नहीं रोजगार किया? तुम्हें शर्म भी नहीं आती है कहने में? तीन तीन चार चार बार मुख्यमंत्री रहे, तुम, तुम रोजगार नहीं पैदा कर पाए, हमसे रोजगार पूछ रहे।
मर गई थी क्या वो, सुनिए।
तुम मर गई थी क्या? तुम्हारे जोकर मर गए थे, तुम्हारे पति कहाँ, कहाँ चले गए थे? तुमने मुख्यमंत्री बनी रहे थे इटावा में क्यों नहीं रोजगार किया? तुम्हें शर्म भी नहीं आती है कहने में? तीन तीन चार चार बार मुख्यमंत्री रहे, तुम, तुम रोजगार नहीं पैदा कर पाए, हमसे रोजगार पूछ रहे।
तीन तीन चार चार बार मुख्यमंत्री रहे, आप रोजगार नहीं पैदा कर पाए, तुम रोजगार नहीं पैदा कर पाए, हमसे रोजगार पूछ रहे हो, शर्म नहीं आती है क्या? तुम्हारे डोकर मर गए थे क्या? ये बयान दिया है रामशंकर कठेरिया ने मीडिया के सामने। मीडिया ने जब उनसे विकास कार्यों के बारे में पूछा कि dimple yadav अपने चुनावी कैंपेन में आ, इस तरह के सवाल उठा रही हैं, उसके बाद सांसद जी ने क्या बयान दिया है वो हमने आपको सुनाया है। मर गई थी क्या, इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल।
तुम मर गई थी क्या? तुम्हारे जोकर मर गए थे, तुम्हारे पति कहाँ, कहाँ चले गए थे? तुमने मुख्यमंत्री बनी रहे थे इटावा में क्यों नहीं रोजगार किया? तुम्हें शर्म भी नहीं आती है कहने में? तीन तीन चार चार बार मुख्यमंत्री रहे, तुम, तुम रोजगार नहीं पैदा कर पाए, हमसे रोजगार पूछ रहे।
ये किस तरह का बयान है रामशंकर कठेरिया का? अब, अब बतौर सांसद हैं, आपको जवाब देना पड़ेगा कि आपने अपने क्षेत्र में क्या विकास कराया है। लेकिन रामशंकर कठेरिया सांसद साहब उस वक्त की सरकारों को कोस रहे हैं कि आप उस वक्त जब सरकार में थे, सत्ता में थे, तब विकास नहीं कराया, आप उल्टा हमसे पूछ रहे हैं। सांसद जी से नहीं पूछा जाएगा तो किससे पूछा जाएगा कि इलाके में, क्षेत्र में विकास का काम हुआ है कि नहीं हुआ है। रामशंकर कठेरिया जो कि मौजूदा सांसद हैं और उनसे अब सवाल भी नहीं किया जा सकता, और अगर आप सवाल करेंगे तो इस तरह की बदजुबानी देखने को मिलेगी BJP के सांसद की तरफ से। samajwadi party का रिएक्शन आ गया है। samajwadi party क्या कह रहे हैं, सुनिए।
देखिए, मैं तो सीधे सीधे अब उनके बयान को मैं नहीं दोहराना चाहूँगा।
लेकिन वो जो बयान दे रहे हैं, बहुत ही गलत बयान है। जिस तरह से एक महिला के लिए वो मरने की बात कर रहे हैं, जिस तरह की बात कर रहे हैं, पूरे चुनाव पर उन्होंने बयान दिए, हम लोगों ने कुछ नहीं कहा। लेकिन जब एक महिला की बात आ जाए, वो भी एक ऐसी महिला जो लाखों लोगों का प्रतिनिधित्व कर रही हो, खुद सांसद हो, तो इसलिए आज हम आपको ये बयान दे रहे हैं। मुझे लगता है कि उनकी हार की बौखलाहट दिखाई दे रही है।
हार की बौखलाहट दिखाई दे रही है, महिला के लिए मरने की बात कर रहे हैं, samajwadi party की तरफ से कहा गया है। और ये बात यहीं खत्म नहीं होती है, चुनाव आयोग में samajwadi party की तरफ से शिकायत भी की गई है। दोस्तों ये देखिए, जिला samajwadi party इटावा, और उसमें लिखा हुआ है सेवा में, मैं पूरा पूरा पूरी एप्लीकेशन आपको पूरी ये पूरा जो चिट्ठी है वो पढ़ के सुनाता हूं। सेवा में मुख्य निर्वाचन अधिकारी महोदय, निर्वाचन कार्यालय uttar pradesh विकास भवन, जनपद हजरतगंज लखनऊ, हजरतगंज लखनऊ में इनका ऑफिस है। विषय इटावा सांसद प्रोफेसर रामशंकर कठेरिया द्वारा samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय akhilesh yadav जी और उनकी धर्मपत्नी माननीय श्रीमती dimple yadav के लिए की गई अमर्यादित टिप्पणी पर कार्रवाई करने के संबंध में है, ये बात कही गई। आगे क्या लिखा है, अवगत कराना चाहते हैं, कराना है कि कल दिनांक 10/5/2024 को भरथना में आयोजित माननीय श्रीमती dimple yadav जी की सभा के उपरांत प्रेस टीवी चैनलों पर वायरल वीडियो में 41 लोकसभा क्षेत्र इटावा से भाजपा प्रत्याशी प्रोफेसर रामशंकर कठेरिया द्वारा श्रीमती dimple yadav के खिलाफ आ, प्रेस द्वारा पूछे गए रोजगार एवं विकास के सवाल में कहा गया कि यदि विकास नहीं हुआ तो क्या डिंपल मर गई थी? देखिए ये ये samajwadi party का लेटर है, उसमें लिखा हुआ है, तो क्या डिंपल मर गई थी और उनके डोकर मर गए थे, उनके पति कहां गए थे जो उन्होंने अपनी सरकार के दौरान विकास नहीं कराया। ये कथन आदर्श चुनाव आचार संहिता का खुला उल्लंघन है। samajwadi party अपने नेताओं के खिलाफ इस तरह की टिप्पणी बर्दाश्त नहीं करेगी। अतः आपसे अनुरोध है कि 41 लोकसभा क्षेत्र इटावा से भाजपा सांसद प्रोफेसर रामशंकर कठेरिया के खिलाफ आवश्यक आवश्यक कार्रवाई करने का कष्ट करें। भवदीय प्रदीप शाक्य बबलू लिखा हुआ है, जिला अध्यक्ष हैं samajwadi party के इटावा के, जिन्होंने ये लेटर लिखा हुआ है जिसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि क्या विकास नहीं हुआ तो क्या डिंपल मर गई थी और उनके डोकर मर गए थे, पति कहां गए थे जो उन्होंने अपनी सरकार के दौरान विकास नहीं कराया। तो ये तमाम बातें देखिए यहां पर इस लेटर में लिख दी गई हैं और चुनाव आयोग के ऊपर अब है, चुनाव आयोग के विवेक पर है कि इस पर क्या कुछ एक्शन लिया जाता है। रामशंकर कठेरिया जो कि इस तरह की भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं वो कहीं से कहीं तक जायज नहीं लगती है। और अगर देखा जाए राजनीतिक तौर पर भी तो चुनाव का वक्त है, राजनीतिक व्यक्ति हैं, मौजूदा सांसद हैं, एक दूसरे के ऊपर इस तरह के आरोप प्रत्यारोप लगते हैं, लेकिन इस तरह की भाषा कहीं से भी गले से नीचे नहीं उतरती है। दोस्तों बहुत शुक्रिया।